हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे चैनल सोच पर परहार में मैं हूँ सनी शर्मा और आज हम बात करने वाले हैं कि इंडिया में 12th किलास के बाद पाइलिट कैसे बने हैं फ्रेंड्स ये एक ऐसी चीज है जिसके लिए बच्चे बहुत उत्सुक रहते हैं आपने देखा होगा कि बच्पन में जब बच्चा बिल्कुल मासुम होता है उससे पूछा जाए कि क्या बनेगा तो अधिकांच बच्चों का जवाब होता है पाइलेट तो ये एक सपना हो तो बनने के बाद आपकी जो सेलरी है वो और प्लस आपको क्या-क्या सुईधाय मिलती है इन सारी बातों पर आज हम डिटेल से चर्चा करेंगे दोस्तों आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर इसके लिए पहले यह जानना जरूरी है कि जो बेसिक कैटेगरी पाइलेट की है वो कितनी है तो हमारे इंडिया में जो पाइलेट की कैटेगरीज है उनको आप दो भागों में बाढ़ सकते हैं पहला पाइलेट ऑफ इंडियन एर फोर्स एक गौर्मेंट का सेक्टर है इस कैसे जाय जा सकता है उसके लिए क्या क्या ओप्शन्स आपके पास अवलेबल है इसके अलावा कॉमर्शल पाइलेट पे भी मैंने एक वीडियो बनाई है अगर कोई इंटरेस्टेड हो तो इस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ कोई भी वह नहां जाकर कि उस वीडियो को देख सकता है और उसकी जानकारी प्राइब कर सकता है दोस्तों 12 के बाद पाइलेट बनने के लिए जरूरी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है पहली तो यह है कि जो आपकी 12 किलास पास हुई है उसमें आपके पास PCM सब्जेक्ट हो और उसम 2.5 cm होनी चाहिए बैटने पर आपकी हाइट 81.5 cm से 96 cm के बीच में होनी चाहिए और अगर किसी को कलर ब्लाइनेस की दिक्कत है तो वह इसके लिए इलिजिबल नहीं होगा विजन आपका बिल्कु परफेक्ट होना चाहिए 6x6 का विजन इसके लिए जरूरी होता है इसके इने तरीकों से हम Indian Air Force में जा सकते हैं और लड़किया कब एपलाय कर सकती हैं, कब नहीं एपलाय कर सकती हैं दोस्तों Indian Air Force की job government है इन्हें आप government pilot भी कह सकते हैं या फिर लडाथू pilot भी आप इन्हें कह सकते हैं fighter pilot भी कह सकते हैं ये job एकदम गौरव वाली है इसमें आपके जो बच्चे होते हैं उनको भी facility मिलती है medical facility मिलती है education उनकी पूरी तरह से free होती है और जो ये pilot होते हैं ये सेन अमल नागरिकों की तरह treat नहीं किया जाता अगर कोई बात ऐसी आती है कि आरूप लगाना जरूरी भी हो जाता है तब भी पुलिस इनके जो अधिकारी होते हैं उन से senior अधिकारियों की बिना permission की इन से पूस्ता तक भी नहीं कर सकती इसके लावा इनका जो career होता है वो भी बहुत bright होता है future बहुत bright होता है और समाज में एक अलग पहचान होती है तो दोस्तों start करते हैं 12th के बाद pilot कैसे बने इसके कितने method हैं अब दोस्तों चार तरीके से आप 12th के बाद pilot बनने के लिए apply कर सकते हैं इसमें जो पहला तरीका है वो है NDA NDA के exam के बारे में दिखतर लोगों को पता होता है दूसरा जो तरीका है वो है CDS तीसरा तरीका होता है NCC यानि National Cadet Corps के थ्रू और चौथा तरीका होता है F-CAT जो Air Force conduct कराता है SSC conduct कराता है एक तरह से direct Air Force का ही paper होता है तो इन चार तरीकों से आप Indian Air Force में pilot बनने के लिए apply कर स रखते हैं अब इन में से हर एक को विस्तार से समझते हैं detail उसकी जानते हैं सबसे पहला method NDA यानि National Defense Academy exam ये देने के लिए जो आपकी age है वो 16 से 19 years के बीच महुनी चाहिए 12th class आपने पास क्या हूआ हो 50% marks आपके आए हो PCM आपके पास subject रहा हो ये qualification जरूरी है और ये जो NDA एक exam आता है इसमें physics, chemistry, math लगभग उसी standard की आती है जिस standard की आपने 12th में पढ़ी है तो अगर आप थोड़ी समें महनत करते हैं तो आप इस NDA exam को clear कर सकते हैं और इस जो NDA exam होता है ये सिर्फ boys के लिए होता है इसमें girls apply नहीं कर सकती है NDA clear करने के बाद आपको training के लिए खड़क वासला भेज दिया जाता है खड़क वासला National Defense Academy में आपके training होती है वहाँ पर आपको हर प्रकार का हतियार चलाना सिखाया जाता है हर प्रकार का विमान उड़ाना सिखाया जाता है और आपको perfect किया जाता है जब आपकी training पूरी ह हो जाती है तो आप सेना के commission अधिकारी बन जाते हैं और फिर उसके बाद जहां भी Air Force के center है वहाँ पर आपकी joining हो जाती है अब दूसरा तरीका आता है CDS आप CDS के थ्रू भी Air Force में जा सकते हैं यदि आपका मौका NDA का छूट गया है या किसी वज़े से clear नहीं हो पाया है तो CDS आपको दूसरा मौका देता है लेकिन यहाँ पर आपकी qualification different है यहाँ पर आपका graduate होना जरूरी है और graduation में आपके कम से कम 60% marks आए हो graduation किसी भी stream से हो लेकिन science subject होना बहुत जरूरी है BTEC BE वाले 20 के लिए apply कर सकते हैं यह जो CDS के exam होता है यह UPSC conduct कराता है CDS के exam के लिए जो आपकी age है वो 19 साल से 23 साल के बीच में होनी चाहिए CDS का paper जून और October साल में दो बार conduct किया जाता है तो यह एक साल में दो बार आप CDS के लिए apply कर सकते हो इसके साथ साथ ऐसे बच्चे जो की अपनी graduation का आखरी semester दे रहे हैं वो लोग भी CDS का paper देने के लिए eligible होते हैं इसके बाद तीसरा तरीका आता है NCC यानि National Cadet Corps के थुरू Air Force में apply करना इस माध्यम से Air Force जाइन करने के लिए जरूरी है कि आपने पहले से NCC जाइन किया हुआ हो इसके लिए आपको NCC की Air Wing में रहना पड़ेगा और जो NCC की Air Wing होती है इसकी जो Senior Division होती है वहाँ से आपको C certificate लेना पड़ेगा यह एक तरह की training होती है जो आपका graduation है graduation आपका 60% से पास होना इसमें भी जरूरी है लेकिन यह जो entry होती है यह permanent नहीं होती इसका मतलब जैसे NDA और CDS साल में दो बार होंगे होंगे यह fix है लेकिन NCC के थुरू Air Force में entry होती है यह fix नहीं होती इसके लिए आपको जो भी आपकी air wing होगी वहां के जो DG हो उनसे आप संपर कर सकते हैं यह जानने के लिए कि कब इसमें entry हो रही है और उसके according आप इसमें apply कर सकते हैं इस माध्यम से भी केवल लड़के ही apply कर सकते हैं लड़किया इसके लिए eligible नहीं होती है अब हम बात करते हैं चौत इसमें आपको बताये NDA, CDS और NCC इन तीनों माध्यमों से केवल लड़के ही apply कर सकते हैं लेकिन इस method के अंदर लड़के और लड़किया दोनों ही pilot के लिए apply कर सकते हैं यह exam जो होता है यह SSC conduct कराती है एक तरह से Air Force का जो है direct exam होता है qualification same है आप graduate होने चाहिए और कम से कम आ जॉब है वो 14 साल तक आपकी रहती है लेकिन इससे पहले कि जो मैंने आपको methods बताये थे उसमें जो job होती है वो permanent commission होता है तो यह दोनों में फर्क है तो दोस्तों यह चार method थे जिनके थूँ आप Indian Air Force में जा सकते हैं गौर्मेंट पाइलेट बन सकते हैं अब इसके बाद ह करते हैं salary package की तो दोस्तों अगर आप मेहनत करके इन में से कोई paper निकाल के किसी method के थूँ एर फोर्स में entry ले लेते हैं इसके बाद आपका salary package क्या होता है तो यहाँ पर दोस्तों जो basic salary package है वो average आपका 50,000 starting में होता ही है प्लस उसमें facility जाइड हो जाती है तो near about वो 70-80,000 per environment बैठता है इसके बाद जैसे जैसे आप promote होते रहते हैं और आप experience आपको मिलता रहता है उसके according आपकी salary package है वो भी बढ़ती जाती है उड़ान लेती जाती है आगे चल कर इसमें जो future है वो बहुत bright है इसलिए दोस्तों अगर आपका इस field में interest है तो इस जानकारी का lab उठ हाई है और इसके लिए apply कीजिए और अपने सपनों को साकार कीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे like कीजिए और जादर से जाद आगे share कीजिए ताकि जो भी जिनको भी इस information के जरूरत है वहां तक यह जल से जल पहुंच है थैंक्यू